जो प्रॉब्लम है तो एनल फिशर का प्रॉब्लम है फिशर का प्रॉब्लम है फिशर का प्रॉब्लम है फिशर का प्रॉब्लम है दो साथ से मेरा बहुत प्रॉब्लम में चल रहा है तो आप इसके लिए किया और मेरा प्रॉब्लम मैं रोज लोज ये डिफिकेशन नहीं चलिए जी जी मैं समझ गया है देखे ये भी एक बहुत बड़ी समस्या देश में पास फिसर फिश्टूला फिश्टूला जब हो जाए तो पतंजली में आकर के आप लोग सहले चिकित्सा करवा सकते हैं ख्षार सूतर उसको बोलते हैं और एम से लेकर के पीजियाई से लेकर के अपॉलो से लेकर के गंगाराम से लेकर के दुनिया के देश के बड़े हॉस्पिट्रल्स के बिगड़े वेकेस हम लोग ठीक करते हैं और हजारों पेसेंट्स का पूरा डेटा उनके दस्तावीज हमारे पास हैं कोई भी देख सकता है जो भी ओपरेशन हम करते हैं उसको हम संभाल के रखते हैं जिससे कि लोगों को ह हम अपने सहले चेकित्सा की जो प्रथम गुरू तो महर्शी शुश्रोती थे और महर्शी चरक्शुश्रोत और धनवंतरी की परमपरा को ही पुझा आचारे भाक्षन जी और हम लोग मिलकर के आगे बढ़ा रहे हैं खेर बबासीर के लिए पहले तो कब दूर करने के खाना धीरे धीरे खाना खाने में पहले सलाद या फल खाना अंकुरी तो ज़्यादा लेना चबा चबा करके खाना दिन में तीन से चार लिटर पानी जरूर पीना लोग पानी पीने में बहुत कंजूसी करते हैं और सरदी में तो और ज़्यादा पानी कम कर देते हैं अगल पूरी तरह से ये पायल्स भी फिशर भी फिश्टि उला भी इन सब के लिए उप्योग ये काया कलपटी और अर्ष कलपटी ये दो दो गोली सुबह साम खाली पिट ले लेना अभया रिष्ट एक पीने की लिक्विड है ये अपने पतांजी कित साल है अरोगी केंद्रों से आपको मिल जाएगी अभया रिष्ट ये भी चार-चार चमस दवा चार चमस पानी खाने के बाद ले लेना और यहां से पॉइंट है अंगोठे के नीचे यहां कलाई की तरफ यहां दो-दो मिनट यहां से दबा लेना और जब मैं घरेल उपाय बताता हूं कि गाये के कुछ भी पिलेना हूंड़ट परसेंट यह फिशर आपका ठीक हो जाएगा